हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज हम बनाने जा रहे हैं kalakand. ये बहुत ही सॉफ्ट और डेलिकेटेड मिठाई होती है। इसमें एक बारीक सा दाना पड़ा होता है और ये खाने में बहुत ही tasty लगती है। आप एक बार खाएँगे, आपका बार बार खाने का मन करेगा। और बनाने में बहुत ही आसान, मात्र तीन चीज़ों से बनकर तैयार हो जाएगी। तो शुरू करें recipe. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए full cream milk. आप कच्चा भी ले सकते हैं, उबला हुआ भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ उबला हुआ दूध लिया, मलाई सहित मैंने ऐसे ही डाल दिया। अब हमारा बस एक ही काम है, वो है इसको रिड्यूस करना। हम इसको लगातार चलाते हुए इसको उबालते हैं। जैसे इसमें उबाल आने लगता है, इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे चीनी और थोड़ा सा vinegar. तो vinegar मैंने यहाँ पानी में घोल के लिया है और बहुत थोड़ा सा डालिएगा क्योंकि हमें बारीक बारीक दाना चाहिए, इसको ज़्यादा हमें फाड़ना नहीं है और इसको लगातार चलाते ज़रूर रहना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे। देखिए हमारा फटना शुरू हो गया, ये देखिए कितना बारीक बारीक दाना आ रहा है इसमें। ये मिठाई थोड़ी सी टाइम टेकिंग मिठाई है, थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है हमें क्योंकि हमें इसका सारा पानी जलाना होता है, तो उसमें समय ज़रूर लगेगा। मगर आपने देखा इसमें चीज़ें कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ घर की वही चीज़, दूध, चीनी और vinegar, सिर्फ इन तीन चीज़ों से हमारी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। बाकी अगर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स, इलायची, आप इसमें कुछ भी ऐड करें। वैसे इन चीज़ों की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि अपने आप में बहुत ही tasty बनती है। अगर आपके पास vinegar ना हो तो आप vinegar की जगह लेमन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, क्योंकि हमारा मेन पर्पस है दूध थोड़ा सा फाड़ना। आप सिरके की जगह नींबू से भी फाड़ सकते हैं। आप इस मिठाई को किसी भी ओकेजन पे बना सकते हैं क्योंकि मिठाई है ही ऐसी, और जो भी इसको वाकई में एक बार खाएगा ना, उसका दिल करेगा इसको दोबारा ज़रूर खाए। और बनाने में आपने देखा कितना आसान है, कुछ भी इसमें नहीं है बनाने में, सिर्फ बस हमने रिड्यूस करना होता है दूध को, बस लगातार चलाते ज़रूर रहिएगा, बिल्कुल भी बीच में छोड़िएगा मत, क्योंकि बहुत जल्दी इसमें नीचे लगने के चांसेस भी होते हैं। इस स्टेज पे देखिए मेरा पानी बिल्कुल जल गया है, यानी कि हमारा जो है पक्के तैयार हो चुका है अच्छे से। अब इस स्टेज पे गैस हम कर देते हैं बंद। आप देख ही रहे होंगे कितना बढ़िया, कितना बारीक दाना आया है इसमें, बिल्कुल मार्केट जैसा। जब आप मार्केट जैसी मिठाई घर में बना सकते हैं तो मार्केट से लाने की ज़रूरत भी क्या है कि मिलावटी मिठाइयाँ मिलती हैं। तो देखिए हमारी तो मिठाई बनके तैयार है। इसको आप किसी भी प्लेट या ट्रे में जमने के लिए रख सकते हैं। मैंने इसमें बटर पेपर लगाया, आप चाहें तो नीचे घी लगा सकते हैं। आपको जितने मोटे पतले पीस चाहिए आप उस हिसाब से इसको सेट कर लीजिए और इसको ठंडा होने के बाद फ्रिज में सेट होने के लिए रख दीजिए। अब ड्राई फ्रूट्स या बिल्कुल ऑप्शनल, अगर आपकी इच्छा है तो लगाए। मैंने थोड़ा सा पिस्ता लगा दिया और देखिए कितनी बढ़िया हमारी सेट होकर आई है ये। मैंने इसको दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था ठंडा होने के बाद। तो देखिए लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा kalakand. इसके पीसेस भी कट कर लेते हैं। वाओ, देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं हमारे इसके पीसेस। एक बढ़िया kalakand की पहचान ही यही कि वो एकदम सॉफ्ट और दानेदार होना चाहिए, और उसका दाना अगर हल्का सा बिखरा हुआ सा हो तो और भी मज़ा आता है। ये देखिए बने ना कितना बढ़िया। तो देखा आपने फ्रेंड्स, घर में kalakand बनाना कितना आसान है। सिर्फ़ तीन चीज़ें, दूध, चीनी और सिरका। और हमारा इतना बढ़िया kalakand बनके तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स, अब आप लोग एक बार इस recipe से अपने घर में kalakand बनाएँ, खाएँ और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।